राम राम जी, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे ही रहिए। और मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल में सभी का स्वागत करती हूँ। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते। तो आप लोगों के मनोरंजन के लिए वीडियो बनाती हूँ ताकि आप लोग का मनोरंजन हो सके। और ये देखिए, और अपने कीमती समय में से पाँच मिनट निकाल कर मेरी वीडियो देखें। और अभी मैंने साफ़ किया है पालक, और पालक साफ़ किया है दाल बनाने के लिए। और सम, कल शाम को सब्ज़ी आई थी तब आप लोगों को कल वाली वीडियो में दिखाया था। तो बस अभी तैयारी कर रहे हैं दाल बनाने की, और अभी दाल साफ़ कर लूँगी। ये देखिए मूंग की दाल है। तो बस अभी चलते हैं बाहर, और अभी मैं बाहर बैठकर कर रही हूँ दाल साफ़, और माँ उधर अपने काम में लगी हुई है। तो नाइशा अभी सो रही है, तो बस तभी मैं हेल्प करवा देती हूँ माँ की थोड़ी बहुत, क्योंकि वो उठने के बाद तो कुछ करने नहीं देती। तो बस अभी वो सो रही है, इसलिए सारा काम करवा देती हूँ थोड़ा थोड़ा। तो इसके बाद माँ बना लेगी दाल, और आज बनेंगे चावल दाल, क्योंकि एक श्राद्ध है आज। और ये देखिए अभी आया है मोर, और मोर को गेहूं डालने के लिए उधर से पापा लाने गए हैं, क्योंकि सभी अपने अपने काम में बिजी हैं। और तो बस अभी पापा डाल देंगे मोर को गेहूं। तो ये देखिए चावल भी माँ ने बना दिए हैं और बनकर हो गए हैं तैयार। आप लोग भी आ जाइए, खा लीजिए। और इसमें बनाई है दाल। तो बस अभी मैं वहीं डाल रही हूँ, खाना डाल रही हूँ। और माँ उधर वाले किचन में, यानी बाहर चूल्हे वाले किचन में बना रही है रोटियाँ। तो अभी मैं सबसे पहले दादा के लिए खाना बन डाल रही हूँ। और अभी टाइम हो रहा है दस बजे हुए हैं। तो नाइशा एक बार फिर से सो गई हैं। तो बस इसीलिए मैं जल्दी जल्दी डाल लेती हूँ और साथ ही अपना भी डाल लेती हूँ। तो फिर से आप लोगों का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल में, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों को मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी। पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए और पॉजिटिव चीज़ें ही देखिए। तो ये देखिए अभी मैं डाल रही हूँ चावल। तो जैसे हमारी डेली की रूटीन होती है, बस वही आपके सामने मैं शेयर करने की कोशिश कर रही हूँ। अगर कोई थोड़ी बहुत गलती हो जाए तो उसके लिए सॉरी। तो बस ऐसे ही हमारा काम चलता रहता है।
और ये देखिए मैंने दादा के लिए थाली लगा दी है, खांड है और दाल है, चावल है। खांड में घी नहीं है और ये दूध है क्योंकि घी उधर वाले किचन में माँ गरम कर रही है। तो देखिए नाइशा सोई हुई है और मैं भी अपना खाना लेके आ चुकी हूँ। और रोटी है, दही है, दाल, चावल और खांड। तो आप लोग भी आ जाइए। अभी टाइम हो रहा था सुबह के ग्यारह बजे हुए थे और नाइशा को नहला के आ चुकी हूँ मैं। और ये देखिए, इसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं। ये इतनी हंसती है, तब मैं इसको बोलती हूँ, कपड़े पहनाती हूँ कि नए हैं नए हैं तो बस ये इतनी खुश हो जाती है बहुत ज़्यादा ही। और चाहे पुराने ही कपड़े हो, लेकिन ये खुश हो जाती है, जैसे इसको बोलती हूँ नए हैं नए हैं तो बस इसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं। इसके बाद मैं कोई वीडियो नहीं बना पाई और अभी ये वाला वीडियो है, ये शाम का है और इसको शाम को भी मैंने नहलाया है। मैं इसको दोनों टाइम नहलाती हूँ। पिछली वीडियो में भी मैंने बताया था क्योंकि बच्ची है, पूरे दिन जैसे सुसु कर देती है, लाल घेर देती है तो ऐसे गंदी हो जाती है, स्मेल सी हो जाती है। और सर्दियों में तो जैसे एक टाइम ही नहलाया जाता है तो बस अभी इसीलिए मैं इसको दोनों टाइम नहला देती हूँ ताकि भाई ये आराम से और सो सके, रात को भी अच्छे से नींद आ जाए। और इसका पूरा ध्यान रखती हूँ, मौसम भी चेंज हो रहा है, पता है भाई तो बीमार पड़ने का भी डर है, लेकिन मैं इसको गर्म पानी से नहलाती हूँ, ऐसी बात नहीं है। और सर्दियों में तो आपको पता है कि बच्चे एक टाइम ही नहलाते हैं तो बस अभी थोड़ी गर्मी थी और इसी वजह से नहला देती हूँ इसको। और ये देखिए फ़ोन खाने में लगी हुई, इसको कुछ भी दे दो वहीं ये मुंह में डालने की कोशिश करती है। और ये देखिए अब बॉडी लोशन ले लिया है। और मैं इसके जो प्रोडक्ट होते होते हैं ना लगाने वाले, और ऑयल हो या बॉडी लोशन, ये सारे हिमालय के यूज़ करती हूँ। साबुन भी, शैम्पू भी, पाउडर भी सारे हिमालय के यूज़ करती हूँ। तो ये देखिए अभी इसको मैं लगा दूँगी। और माँ शाम की रोटियाँ बनाने लगी हुई हैं बाहर वाले किचन में। तो बस अभी मैं और ये देखिए अभी इसको लगा दूँगी। तो आप लोग कैसे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और देखते रहिए मेरी वीडियो। एक बार फिर से आपका स्वागत है और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। फिर मिलूंगी एक अच्छे से व्लॉग के साथ, तब तक के लिए राम राम।